नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज फिर आपका इस नए वीडियो में। एंड आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव ज़रूर कर रहे होंगे। दोस्तों अभी आप फ्रेम में देख रहे हैं Royal Enfield Meteor 350 and it is a B S seven version, या आप बोलें B S six plus, and ये अपनी ही फैमिली से बिलोंग करती है। अभी इसको ख़रीदे हुए लगभग लगभग पाँच महीने हो चुके हैं एंड पिछले पाँच महीनों में नियर अबाउट 3800 किलोमीटर्स ये बाइक चल चुकी है। सो, इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके साथ हर एक छोटी बड़ी डिटेल शेयर करूंगा मीटियोर 350 से जुड़ी हुई एंड इसके प्रोज एंड कॉन्स जो कि पिछले पाँच महीने और 4000 नियर अबाउट किलोमीटर्स के सफ़र में हम लोगों ने फील किए हैं, वो सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। सो प्लीज़ वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड कोई भी ओपिनियन क्वेश्चन क्वेरी है आपके सो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। साथ ही इंस्टाग्राम पे भी शेयर कर सकते हैं at the rate bike bone twenty one, मैं वहाँ भी आपको मिल जाऊँगा। क्वेरीज हैं, बातचीत करनी है कस्टमाइजेशन से रिलेटेड, कोई एसेसरी परचेज करनी है, बेस्ट लिंक चाहिए, बेस्ट प्राइस जहाँ पे मिल पाए, सो वो सब डिस्कशंस हम इंस्टाग्राम पे कर सकते हैं। मैं हमेशा अवेलेबल रहता हूँ, हमेशा फ्री रहता हूँ। साथ ही अपना चल रहा है दोस्तों 365 डेज 365 वीडियोज़ का चैलेंज, जिसमें एक ऐसा ही इंफॉर्मेटिव वीडियो बाइक से जुड़ा हुआ डेली आता है रात को सवा नौ बजे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ POSITIVES की, क्योंकि अगर नेगेटिव से स्टार्ट करेंगे तो आप बोलेंगे भाई क्या कर रहे हो, बुराई कर रहे हो, आपकी तो दुश्मनी है ROYAL ENFIELD के साथ। दोस्तों ऐसा नहीं है, टोटल मिला के छः बाइक्स हैं ROYAL ENFIELD की जो मेरी फैमिली में है एंड पर्सनली मैं भी एक ROYAL ENFIELD ओन करता हूँ एंड ये मेरी लाइफ की सेकेंड ROYAL ENFIELD है जो कि हंटर आप देखते हैं। बाकी इस बाइक में बहुत सारी खूबियां हैं, बहुत सारी खामियां हैं जो कि हर मशीन में होती हैं, ऐसा नहीं है स्पेसिफिकली इसी में है। कोई भी मशीन परफेक्ट होती ही नहीं है क्योंकि कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट के एरियाज कंपनी छोड़ देती है। सो, अगर स्पेसिफिकली हम मीटियोर की बात करें सो सबसे पहले इसको लेने का जो एक रीज़न था वो ये था कि इसके लुक्स बहुत शानदार हैं, बहुत बल्कि लगती है बाइक। किसी भी एंगल से आप देखेंगे ना, आगे से पीछे से बहुत ज़बरदस्त लगती है। सो, इसके लुक्स इसको बहुत ज़्यादा आई कैची बनाते हैं एंड बहुत अच्छे रिएक्शंस मिलते हैं। पहला पॉजिटिव। दूसरा पॉजिटिव है दोस्तों इसका सेटिंग पोस्चर। सेटिंग पोस्चर इसका बहुत शानदार है, बहुत कम्फी राइड ये आपको देती है। ईजिली आप इसे 200 200 प्लस किलोमीटर्स चला सकते हैं एक बार बाइक पे बैठने के बाद, कोई समस्या कोई कष्ट आपको नहीं होगा। सीट बहुत कस्टम कंफर्टेबल है राइडर के लिए भी, पिलियन के लिए भी। एंड ये जो पूरा सेटिंग पोस्चर है, हैंडल्स थोड़ा सा अपवर्ड है राइडर के लिए एंड जो फुट पैक्स की पोजीशन है वो भी आगे की तरफ दी गई है। सो ये चीज़ इसकी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है।
एंड इसके अलावा इसका तीसरा जो पॉजिटिव है उसकी अगर बात की जाए दोस्तों, सो अपने प्राइस सेगमेंट में इकलौती ये ऐसी मशीन है, एवेंजर आती है लेकिन वो 200 सीसी में आती है एंड उसका और इसका कोई कंपैरिजन है ही नहीं। सो इंजन की बात करें तो वही सेम इंजन है इसके अंदर जो कि हम हर एक बाइक में देखते हैं, हंटर में देखते हैं, स्टैंडर्ड में देखते हैं, रिबॉर्न में देखते हैं, मिटियोर में देखते हैं। 350 सीसी का सेम इंजन है, वही पावर फिगर्स एंड वही टॉर्क ये प्रोड्यूस करती है जो कि अपनी हंटर करती है। बाकी बॉडी वेट इसके अंदर थोड़ा सा ज़्यादा है, इसकी वजह से कई बार ये स्लो फील करवाती है हंटर के कंपैरिजन में, हंटर थोड़ी सी फास्ट फील होती है। सो, ये POSITIVES के साथ साथ दोस्तों ये टॉप एंड वेरिएंट है तो इसके अंदर आपको एलॉयज देखने को मिल जाते हैं जो कि डायमंड कट यहाँ पे दिए गए हैं। एबीएस देखने को मिल जाता है फ्रंट एंड रियर दोनों में, डिस्क ब्रेक्स दिए गए हैं। सो ओवरऑल जो ये पैकेज ऑफर करती है सेफ्टी के अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें या कंफर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें तो बहुत बेहतरीन है। अगर और टेक्निकल में हम जाएं सो इसके वाइब्रेशंस, पहली जो थंडरबर्ड आती थी या फिर हम पुरानी जो मिटियोर आती थी यूसी इंजन के साथ, उसके कंपैरिजन में काफ़ी कम वाइब्रेशंस इसके अंदर हैं। एंड ये स्टेबिलिटी भी बहुत अच्छी ऑफर करती है। इवन अगर आप ट्रिपल डिजिट स्पीड पे भी हैं हंड्रेड हंड्रेड टेन, सो वहाँ भी आपको कोई समस्या नहीं होगी। बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करता कि आप उतने तेज चलाएं। एंड चौथा जो इसका पॉजिटिव है दोस्तों, that is ये विंडशील्ड। अब ये जो विंडशील्ड है दोस्तों, आप विदाउट विंडशील्ड भी मिटियोर खरीद सकते हैं, बट ये जो विंडशील्ड है ये आपको बहुत हेल्प करता है विंड ब्लास्ट से बचने के लिए एंड ओवरऑल आपकी राइड को और बेहतर और स्मूथ बना देता है। सो, ये कुछ POSITIVES हैं एंड uh, जो मेरे को इसके अंदर फील हुए। रियर सस्पेंशन बहुत अच्छा है, स्मूथ है, राइड आपकी कम्फी रहती है, पिलियन जो है वो परेशान नहीं होते। तो ओवरऑल बाइक के अंदर ये सारे POSITIVES हैं। एंड अभी जो मेन चीज़ है NEGATIVES, उसकी बात करते हैं। पहले नेगेटिव की बात कर लेते हैं दोस्तों। सो सबसे मेजर नेगेटिव जो मुझे शुरू से मिटियोर के अंदर फील होता है कि इसके अंदर ग्राउंड क्लियरेंस इतना कम दिया गया है कि आप जो है कहीं भी, जैसे जिस लोकेशन पे हम हैं, बहुत मुश्किल से लेके आए, दो लोग बैठे हुए थे, उसके बावजूद भी इसका जो नीचे सम गार्ड लगा वो टच हो रहा था। सो ये एक इसका एक नेगेटिव है कि अगर आपको ज़्यादा रफ़ चलाना है, ख़राब रास्तों पे चलाना है, तो आप मिटियोर की तरफ बिल्कुल मत जाइएगा। दूसरा नेगेटिव है दोस्तों इसके ये फुट पैक्स, ये वाले। अब ये जो है इंजन के नज़दीक रहते हैं, सो आप इसे ना तो स्लीपर्स में चला सकते हैं, ना ही आप सैंडल्स में चला सकते हैं। और अगर आप लॉन्ग राइड पे आपने बूट नहीं पहने हुए, नॉर्मल स्पोर्ट्स शूज़ पहने हुए हैं एंड गर्मी का टाइम है, तो आपको अच्छी खासी हीट पैर के पास फील होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी, अगर मैं एग्जॉस्ट की बात करूँ तो भी कोई कवरिंग नहीं दी गई है एंड इंजन के पास में भी कोई कवरिंग नहीं दी गई है। तो बढ़िया ज़बरदस्त वाली हीट महसूस होती है गर्मियों में भी। एंड अभी रेनी सीज़न है, अगस्त का महीना है, इस महीने में भी ठीक ठाक हीट होती है अगर आप इसे सत्तर अस्सी किलोमीटर की राइड पे लेके जाते हैं। तो ये दो दूसरा नेगेटिव था दोस्तों। अगर हम थर्ड नेगेटिव की बात करें So I don't know why Royal Enfield को ये करने में मज़ा आ रहा है। इसके अंदर भी सेम टापेट का इशू है, सेम झंझनाहट फील होती है। इवन अगर मैं बात करूं तो पहले से काफ़ी इसके वाइब्रेशंस कंट्रोल्ड हैं, बट इसमें आप सुनिए टैपेट की आवाज़ कितनी बेहतरीन आ रही है और मात्र अड़तीस सौ इकहत्तर किलोमीटर चली है ये। सो, ये जो टैपेट वाली जो प्रॉब्लम है दोस्तों, ये तो फैमिलियर है रॉयल एनफील्ड के साथ में, एंड I don't know वो लोग क्यों इस चीज़ के ऊपर काम नहीं कर रहे हैं, समझ ही नहीं आता क्या चाहते हैं कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू से। हमसे अगर दस पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लेने हैं तो हम वो भी पे कर देंगे यार, बट कम से कम इंजन तो आप इतना स्मूथ बनाइए कि बंदा बैठे तो उसको कोई और साउंड आए ना सिवाय एग्जॉस्ट के। सो, और अभी ये गर्म नहीं है बाइक, ये ठंडी है, बहुत टाइम से यहाँ पे खड़ी हुई है, ठंडी बाइक है, तब इतनी टैपेट की साउंड आ रही है। अगर इसे 200 किलोमीटर चलाने के बाद आपको सुनाऊंगा तो शायद हो सकता है कि आपके कानों से ब्लड आने लग जाए। सो ये जो टापेट की जो नॉइज़ का प्रॉब्लम है ये डेफिनेटली रिजॉल्व होना चाहिए, एंड मिटियोर से ही नहीं, ये हर एक बाइक से रिजॉल्व होना चाहिए। सो, अब बढ़ते हैं दोस्तों चौथे नेगेटिव की तरफ, दैट इज़ रियर टायर। अभी आप देखते हैं सुपर मिटियोर में थोड़ा सा वाइडर टायर आपको देखने को मिलता है, लेकिन वहीं अगर हम मिटियोर की बात करें तो ये वही सेम टायर है जो आपको हंटर के अंदर देखने को मिलता है, वही टायर साइज़ है। सो, अगेन मैं बोलूँ सो इसके अंदर थोड़ा सा वाइड टायर होता सो ये और ज़्यादा अपीलिंग लगती पीछे से, और ज़्यादा कंफर्ट फील होता एंड और ज़्यादा अग्रेसिव दिखती मशीन। बट कहते हैं ना, थोड़े चंद पैसों की कॉस्ट कटिंग के चक्कर में आदमी का काट दिया। तो ये टायर आप सेम टायर सेम प्रोफाइल 150 आप 140 प्रोफाइल आप ऑफर कर रहे हैं हंटर में एंड सेम मिटियोर में, एंड हंटर एंड मिटियोर की प्राइजेस में बहुत सारा डिफरेंस है, तो क्या फ़ायदा हुआ यार। अगर टायर का साइज़ आपने छोटा किया है, हाइट कम की है, तो उसकी विड्थ आप बढ़ा सकते हैं, but I don't know why क्यों ये चीज़ें नहीं होती। एंड रियर में एक और एक चीज़ है दोस्तों, जो कि आप ये टायर के साथ में नेगेटिव को ऐड कर लीजिएगा। अभी रेनी सीजन है एंड ये प्रॉब्लम हंटर के अंदर भी है, सेम इसके अंदर भी है। इसके ब्रेक में से आवाज़ आती है, विसल नॉइस, सीटी की आवाज़ आती रहती है कंटिन्यूसली, जैसे ही आप ब्रेक प्रेस करेंगे वैसे ही आवाज़ आएगी। एंड वो आवाज़ अगर आप नए पैड्स भी डलवा देते हैं, डिस्क पैड चेंज करवा देते हैं, तब भी नहीं जाती। तो ये चीज़ भी सीरियस है एंड इस चीज़ को सीरियसली लिया जाना भी चाहिए Royal Enfield authorised service centres की तरफ से या फिर जो ओ ई एम मैन्युफैक्चरर हैं उनकी तरफ से। फिफ्थ नेगेटिव जो दोस्तों मुझे फील होता है, इसके अंदर जो सॉक्स दिए गए हैं, अगर हम बात करें सुपर मेटियोर 650 की, सो उसके अंदर यूएसडी सॉक्स दिए जाते हैं, बट ये बाइक नियर अबाउट थ्री लैक्स के समथिंग आती है।
ये भी डिजर्व करती है यार यूएसडी, इसको आपने नहीं दिए। बट बोल सकते हैं कि कस्टमर जब पैसा देने के लिए तैयार है, कस्टमर को कोई प्रॉब्लम नहीं है खरीदने में, तो कंपनी क्यों विचार करे। कंपनी ने भी वही नॉर्मल सॉक्स पकड़ा दिए कि जी जाओ आप। सुपर मेटियोर में एंड इसके अंदर जो मेन फ़र्क है वो मेकिंग का तो है ही नहीं, वो फ़र्क है इंजन का। वो ट्विन सिलेंडर इंजन है, उसके अंदर डबल एग्जॉस्ट आप देते हैं। लेकिन ये जो सॉकर्स हैं इसके, ये इसके फ्रंट लुक को पूरा ख़त्म कर देते हैं, पूरा ख़त्म कर देते हैं। अगर इसके अंदर यूएसडी होते तो और ज़्यादा बेहतर लगती बाइक सामने से देखने में, और ज़्यादा अपीलिंग लगती। लेकिन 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 बात वही है, जो नहीं मिला उसके लिए रोते रहो, और जो मिलता है वो आप ख़रीद नहीं सकते due to mileage, due to financial issues, due to कि वो थोड़ा सा महंगी है, तो ये सारी चीज़ें, थोड़ा सा ओवरवेट है। पर इसके अंदर भी यूएसडी अगर होते तो बहुत बेहतर डील होती। एंड मैं हाईली ये चीज़ क्रिटिसाइज़ करता हूँ कि अगर आप तीन लाख रुपए की एक मशीन साढ़े तीन सौ की सीसी की बना के दे रहे हो तो उसके अंदर यूएसडी डेफिनेटली होने चाहिए। फिलहाल एलईडी सेटअप इन्होंने दे दिया है, ये अच्छी बात है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ, ट्रिपर मीटर भी इसके अंदर आता है, जो कि रॉयल एनफील्ड का डेवलप्ड है, गूगल के साथ मिलकर बनाया था। सो, बाकी तो ठीक है, ओवरऑल बाइक बढ़िया है, बट ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, अगर ये इंप्रूव कर दी जाती तो डील और बेहतर हो सकती थी। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको ऑथेंटिक लगा होगा। अगर लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Opinion, question, query, criticism, appreciation सबके लिए मैं बैठा हूँ इंस्टाग्राम पे और कमेंट बॉक्स में, तो वहाँ आप शेयर कर सकते हैं at the rate bike bone twenty one. Thank you so much. मैं मिलूंगा कल सवा नौ बजे, तब तक के लिए आप लोग ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करिए, अपने लव्ड वंस के साथ में टाइम स्पेंड करिए। जय हिंद, जय भारत।